देखी, next topic, function के अंदरी next topic अमारा, inverse of a function inverse of a function एक function का inverse में का आखना, क्या होता है एक function का inverse? शुर्च वेरी symbol दिखने होता है, दिसे, f और f के ओपर inverse इस तरह इसका symbol होता है, इसे हम कह सकते हैं कि ये function का inverse है लेकिन inverse निकालते कैसे हैं, तो इसके लिए हमारे पास एक condition होती है पहले और condition क्या है, पहले वो देखें, condition है कि पहले function का one one and on two होना वो जरूरी है अगर function one one and on two नहीं है, तो function का inverse एक जित नहीं गरेगा और अगर one one and on two है function, तो फिर उसका inverse भी adjust करेगा और फिर हम inverse कैसे निकालते हैं, वो ही हम आज की topic में डिसकस करेंगे तो देखे, हमने इसले लोपिल नहीं आपको बताया था कि one one and on two on function में किस तरह से प्रूब करते हैं उसमें मैंने बताया थे दो method, एक मारी arrow diagram और एक हमने statement के दुरूब किया था, जिसमें बड़े-बड़े set दिए वे था आपको natural number का, integer का, real number का तो उनी के उपर एक question है simple सा, तो सबसे परते देखी, inverse आता कैसे है, यह देखी मैं लिए तो हमने स्कोज किया f x equals to y, माल यह, कि f x equals कोई value है y, अगर हम यहां से f हटाएं और f को इस तरफ लेके आएं, खाली f है, तो अगर यह आगी से हटता है, तो यहां जाके आगी लगता है, तो क्या है यहां खाली x बच गया, और यह f इधर आया, तो f के उपर inverse हो गया, f inverse हुआ ही, इस तरह से show होता है इसका, अब आई बात इसका inverse निकलता है, कैसे है, वो दिली कैसे find करते हैं, यह दो symbol है कि इस तरह इसका symbol तयार होता है, इसके लिए हम एक simple सा, एक question define करते हैं, जैसे, question है, एक पर आपको set दिया गया है, पहले set दिले लेते हैं, let r be the set of real number, इसके बाद हम mapping define कर लेते हैं, this implies x such that r tends to r, इसके बाद definition fx equals to suppose 2x plus 7 over 3, माल दीजिए, यह कोई function के definition है, 2x plus 7 over 3, और इसके according, अब हम इसका inverse रेड़ करेंगे, तो inverse के इसका पहले मैंने बताया, function का one one or one two होना बोच जलूरी है, अकर यह one one or one two show करेगा function, तो इसका inverse होगा, otherwise इसका inverse exist नहीं होगा, तो पहले one one pro करते हैं, और यह हम पहले बता चुके हैं, one one or one two कैसे निकलता है, तो मैंने पताया था, पीस्ते topic के अंदर, तो माल लेते हैं, let x1, x2 blows to r, यह पताया था, मैंने कि यह r कॉन सा mapping का पहला set देते हैं, इसके बाद एक और condition मालते ह x1 equals, sorry, let fx1 equals to fx2, इसके बाद हम fx1 की और fx2 की यहाँ पे value रखते हैं, और हो कहां से आती हैं, यहाँ से value रखते हैं इकलके, x की जगर अपको x1 और x की जगर अपको x2, तो एक पार इगी है मेरो defined होगी, और एक पार इगी है मेरो defined होगी, तो यहाँ से क्या आएगा प 2x2 plus 7 over 3, अगले पार इगी है बताया था आपको मैंने कि यहाँ से हम x1 की value प्रेट करते हैं, उसके लिए क्या होगा, पहले 3 से 3 कैंसे, अगले पार में, इस अपलाइस, क्या बचा ही दर, 2x1 plus 7 equals to 2x2 plus 7, 7 से 7 कैंसे, यहाँ पे क्या बचा, 2x1 equals to 2x2, 2 से 2 कैंसे, तो हम क कह सकते हैं, x1 equals to x2, यहाँ बताया था पिछले बाल कि, जितनी x की maximum power होती है, उतने ही x की answer निकल के आते हैं, इसमें x1 की maximum power 1 है, तो x1 का एक answer निकल के हैं, वो है x1 बगाबर x2, चेक करते हैं, क्या यह answer इस set में लाइक करता है, मैं पिल यह पहले set के अंदर, तो हम के पह 1-1 हो गया, next second part, on to check करते हैं, on to function, on to में क्या होता है था मैंने पहले, let y belongs to r, mapping की second set पकड़ते हैं equal element, उसके बाद एक और condition मानते हैं, let fx equals to y, यहाँ हम fx की value put करते हैं, और value क्या है fx की 2x plus 7, over 3 equals to y, यहाँ से हमने x की निकाल गए value, तो देखो, exterior आईगी, 2x plus 7 equals to 3y, तो x equals to हो गया, 3y minus 7 over 2, check करना है क्या यह answer, mapping के पहले set में लाइक करता है, नहीं करता है, check करते, तो x equals to यह है, mapping का पहले set r, r मतलब real number, क्या यह answer real number में लाइक करता है, तो real number में क्या बताया था, मैंने पहले बताया था, कि divide में 0 नहीं हो, और अगर अंदर उपर square root बनता है, तो उसके अंदर negative value नहीं बने, ना क्या square root है, और ना ही यहां पर divide में 0 है, तो हम कह सकते हैं, belongs to r होगा, belongs to r है, तो बताया था हमने, कि यह value क्या होगी, on to होगी, on to होगी, तो मैंने कहा था, थोड़ा step repeat करना होता है, step repeat कैसी होगा, इसको first मानना है, जहां fx की वैजो रखते हैं, और जहां x का अंदर से निकालते हैं, उसको second मानते है, पड़ी तरब से, कि कहा था मैंने, put equation second in first, second equation को first में put करते हैं, और यहां से इसको solve करेंगे, put करके, तो यहां हम पहली करवा चुके हैं, तो क्या हैगा, y equals to y है, और मैंने कहा था, यहां हम on to लिखे दे हैं, function is one one हो गया, on to हो गया, इसका मतलब क्या हो गया, hence f inverse exist, hence, f inverse exist, और अगर exist करता है, तो फिर हम inverse कैसे निकालते हैं, वो देख आ गया, तो देखें, inverse के लिए, now, हमने अपनी तरफ से question नहीं लगाना है, सब कुछ हमें यहां पर given है, पस उसी से निकालना है, जैसे हमने यह on to के अंदर मान रखा है, f x equals to y, एक बार नहीं बार मानी हैं, अब इसका दोबार हम यूज़ करेंगे यहां, तो मैंने तू, now f x equals to y, now, f x equals to y, यह नहीं करना है, कि एक बार यहां let होगा है, दोबार फिर let करेंगे, एक बार लएट होगा है, दोबार आप उसको now करके लिखेंगे, f x equals to y, पहला किस, इसके बाद, यहां से f लगने क्या हो, तो क्या बना, x equals to y, यहां आपको यहां बताया, काल लोले पार्ट और 2 equals to f inverse to y, यह equation कहां से आई है, यह value कहां से आई है, तो हम कह सकते हैं, यह value equation number second से हमने लिखी है, कि from second यह value आगी, इसके बाद एक बार फिर सुनी इस्टेट क्या हुआ है, बरकर, सबसे पहले हमने हर पार्ट ओंटू से उठाना है, ओंटू में क्या दे रखके आपको f x equals to y, हमने माना है, इसको हमने यहाँ पे, यहाँ एक बार स्कोज कर लिया, तो यहाँ पे सिदा यूज करना है, f x equals to y, यहाँ से x बराबर f पे लिख्या हो, f inverse y, x की रखिये welcome from second efficiency की, और यही पर हमारा inverse हो गया, और कौसर खतम हो गया, लेकिन अगर इसके बाद आप करन कर दे आप, क्यों, क्योंकि इत कॉसन के अंगर आपको x दिया रहा है, और हमारे यहाँ पे y आ रहा है, अगर आप चाहो तो करना कर सकते हो, तो यहाँ भी चोड़ सकते हो, यहाँ भी सही है, लेकिन फिल्ट अगर करना चाहो, तो क्या है रहे हैं, f inverse x equals to 3x minus 7 by 2, और हम कह स पहले भी डिसकस किये थे, एक क्वेशन अपने यहाँ डिसकस किया है, और नोंटो का, एक दो क्वेशन और डिसकस करेंगे, इसमें आपको अच्छे से आएगा बंदन नोंटो कैसे निकला दाता है, फिर इसका inverse, तो नेक टोपिक अंदर आपको बताएंगे, कि एक